जय हिंद साथियों, उत्तर प्रदेश में दरोगा भर्ती की जो प्रक्रिया है, आवेदन करने का वो प्रारंभ हो चुका है। उसके साथ ही युवाओं के अंदर दरोगा बनने का जो सपना था वो पूरी तरह से अपने सातवें आसमान में। लेकिन क्या दरोगा बनने का सपना देखने से क्या आप दरोगा बन सकते हैं? जी नहीं, ऐसा नहीं है। आज हमारे सामने E-Learning With Durgesh पर एज ए गेस्ट के रूप में हमारे साथ है utkarsh सर, जो उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर 2016 बैच से चयनित है, और यह बताएँगे अपनी संघर्ष की कहानी कि दरोगा सोचने से आप दरोगा नहीं बन पाएँगे, क्योंकि अब की बार वर्दी हमार के लिए अपनी जान फूंक देनी पड़ेगी। परीक्षा तीन चरणों में होती है, ये तो आप लोगों को पता होगा अगर आवेदन करने जा रहे हैं। लेकिन इन तीन चरणों में सबसे जो अहम चरण होता है वह होता है लिखित परीक्षा। जी, रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम चार सेक्शन में होता है, नकारात्मक अंक होते हैं, ऑनलाइन परीक्षा होती है। पहले तो 50% था सर, जब परीक्षा आप दे रहे थे उस समय सर 50% था, लेकिन इस समय जो उत्तीर्णांक है वो 35% है। पिछली बार की अपेक्षा पद तीन गुना ज्यादा है। और अब आप चाहेंगे तो सपना साकार कर सकते हैं। ये वर्दी चाहे कांस्टेबल हो या आप अभी अपनी रेस में लगे हो, तो आपके लिए एक सुनहरा मौका कि आप अपने सपनों में जान डाल सकते हैं, सपनों में जान फूंक सकते हैं। लेकिन उसके लिए एक रणनीति होनी चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। आइए आज हमारे साथ हैं utkarsh सर, जो उत्तर प्रदेश दरोगा में चयनित हैं, और आपको बताएँगे सर को वर्दी कैसे मिली, कैसे माथे पर टी कैप लगा और बाजू में मोनो लोगोग्राम, मोनोग्राम लोगो कैसे लगा, इस सारी कहानी सर अपनी जुबानी बताएँगे। सर आज बच्चों को बताइए कि दरोगा बनना कितना आसान, कितना कठिन है और आपने इन्हें कैसे पूरा किया, और आपके जो सवाल होंगे सर जवाब भी कमेंट सेक्शन में जरूर लेंगे। तो सर आप बताएँ बच्चों को।
बहुत बहुत धन्यवाद दुर्गेश जी। जय हिंद साथियों, मैं utkarsh मिश्रा, सब इंस्पेक्टर 2016 बैच में मैं चयनित हूँ। साथियों, ये जो पद है ये हम सभी के लिए जो है बहुत मायने रखता है, हम हमारे लिए, उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए, समाज के लिए, और ये बहुत ही चुनौतीपूर्ण पद है, खास करके कानून व्यवस्था के लिए, लोक व्यवस्था के लिए, लोक न्याय के लिए। और इसकी जो तैयारी है उसके लिए हम आप यहाँ चर्चा कर रहे हैं। ये भर्ती आ गई है, करीब 9,534 पदों की ये भर्ती है। साथियों, ये जो भर्ती है तीन चरणों में है। लिखित परीक्षा है, शारीरिक दक्षता परीक्षा है, चिकित्सकीय परीक्षा है। जो प्रथम चरण में जो पहली बार हमें देना है लिखित परीक्षा, वो हम सभी के लिए जो है ये पहला चरण होगा, जिसमें हम जब सफल होंगे तभी हम शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए उत्तीर्ण हो पाएँगे। शारीरिक दक्षता परीक्षा के बाद हम लिखित परीक्षा, चिकित्सकीय परीक्षा के लिए जाएँगे। अर्थात इन तीनों चरणों में जो हमारे लिए जो पहला कदम है वो है लिखित परीक्षा। जब हम लिखित परीक्षा को पास करेंगे और अच्छा खासा स्कोर करेंगे तभी हम इस भर्ती का जो चरण है उसमें हम आगे बढ़ पाएँगे। साथियों, हमारे लिए जो चीज महत्वपूर्ण है वो लिखित परीक्षा को समझना, इसके प्रारूप को समझना है। ये किन चरणों में होती है, कितने इसके खंड हैं, इसके जो खंड है उसमें जो प्रश्न है वो किस तरीके से आते हैं। साथियों, ये जो खंड है इसमें हम, जैसा कि हमारे बहुत से साथी जो है इस संबंध में जो है जानकारी रखते होंगे, बहुत से साथी जो है ऐसे हैं जो जानकारी नहीं रखते होंगे, हम उनको भी बताएंगे कि चार खंड का ये हमारा प्रश्न है, प्रश्न पत्र है। सभी खंडों में 40 प्रश्न आते हैं। इस 40 प्रश्न में जो मौजूदा जो है फॉर्म आया है 9534 पदों का, उसमें जो मिनिमम कट ऑफ निर्धारित किया गया है अब वो 35 फीसदी का किया गया है और 9534 पद है। साथियों, जब मैं लिखित परीक्षा में जो है बैठा था उस समय जो कुल पद थे वो 3307 पद थे और जो खंडवार मिनिमम कट ऑफ था वो 50 फीसदी था। साथियों, इस बार जो कट ऑफ है वो 50 फीसदी से 35 फीसदी कर दिया गया है। जो कुल पद थे वो पिछली परीक्षा में जो 3307 थे उससे बढ़ाकर 9534 कर दिया गया है। अर्थात जो कट ऑफ है खंडवार उस वो भी कम और जो कुल पद थे वो भी ज्यादा। लेकिन साथियों, क्या कट ऑफ कम कर देने से और पद बढ़ा देने से क्या हम अपना चयन सुनिश्चित कर पाएंगे? नहीं। हम अपना चयन तब सुनिश्चित कर पाएंगे जब हम खंडवार विषयवार अध्ययन करेंगे, सारे महत्वपूर्ण जो विषय हैं उसको हम टच करेंगे, उसको समझेंगे, उसको पढ़ेंगे, उसका अभ्यास करेंगे और एक पूर्ण डेडिकेशन के साथ कार्य करेंगे, तब जाके हम निश्चित रूप से इसमें एक सीट अपनी जो है मुकर्रर कर पाएंगे। साथियों, ये जो पद है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे लिए, हमारे समाज के लिए, उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए। साथियों, सब इंस्पेक्टर का जो पद है वो उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए रीढ़ की हड्डी है। सब इंस्पेक्टर आईओ होता है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होता है। समाज में जितनी भी तरीके की घटनाएं घटती हैं, सारी घटनाओं को जो है उसके, उसका वो उसकी विवेचना करता है। उसकी विवेचना में जो रिपोर्ट होती है उसको न्यायालय में प्रस्तुत करता है। जो निर्दोष होते हैं उसकी रिपोर्ट के आधार पर वो बरी होते हैं, जो दोषी होते हैं वो रिपोर्ट के आधार पर, उनके साक्ष्य के आधार पर उनको सजा दिलवाई जाती है न्यायालय में। अर्थात आप समझ सकते हैं, देख सकते देख सकते हैं कि जो हमारा जो सब इंस्पेक्टर का पद है वो कितना महत्वपूर्ण है हमारे लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे संविधान के लिए, लोक शांति के लिए, लोक व्यवस्था के लिए और कानून व्यवस्था के लिए। साथियों, लिखित परीक्षा जो है वो हम जब पास करेंगे, जैसा कि मैंने बताया, तभी हम अगले चरण में जो है शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए उत्तीर्ण हो पाएंगे। लिखित परीक्षा जो है ये चार इसमें खंड आते हैं, हिंदी, जीएस, मैथ और रीजनिंग। इसके लिए हमें पूर्ण डेडिकेशन के साथ लगातार पढ़ाई करनी है और जो है एक एक विषय को बिंदुवार जो है गहन अध्ययन करना है। और हम जो है आपके साथ हैं, आपकी सफलता जो है उसमें उसको सुनिश्चित कराने के लिए हम निरंतर प्रयासरत हैं, जिसके लिए हमारी ये विशेष कक्षा आयोजित की गई है। आप सभी को इस भर्ती के बारे में जानकारी देने के लिए, उसमें आप सभी को जागरूक करने के लिए, और हम आपके साथ मेहनत करेंगे जिससे कि आपकी जो सफलता है वो सुनिश्चित हो सके। साथियों, ये जो विषय है सब इंस्पेक्टर भर्ती 2021 का, जैसा कि हम सब जानते हैं 9534 पदों का, इसमें चार खंड जो है हिंदी, रीजनिंग, मैथ, जीएस, इसमें सारे विषय अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। 40 प्रश्न जैसा कि मैंने बताया सभी विषय से आते हैं। 40 प्रश्न, 40 प्रश्नों में जो मिनिमम कट ऑफ है जिसे हमें अर्जित करना है प्रत्येक खंड में, वो पैंतीस फीसदी है। पैंतीस फीसदी जब हम कम से कम एक खंड में अर्जित करेंगे अंक, उसके बाद हम कहीं इस परीक्षा में फाइट करने के योग्य बन पाएंगे। इसके अलावा साथियों, हमारा लक्ष्य सिर्फ मिनिमम कट ऑफ को अर्जित करना नहीं है। मिनिमम कट ऑफ के साथ साथ हमें इस परीक्षा में अंतिम रूप से चयनित होने के लिए स्कोर करना पड़ेगा। स्कोर करने के लिए हम, हमें जो महत्वपूर्ण विषय हैं उसको बिंदुवार गहन अध्ययन करना है। हिंदी, रीजनिंग, मैथ, जीएस, इन सारे टॉपिक्स को वन बाय वन हमें देखना है कि जीएस के लिए महत्वपूर्ण विषय कौन है। जीएस में संविधान, मूल विधि, इतिहास, भूगोल, सभी विषयों को हमें देखना है। गणित है, गणित में प्रतिशतता, लाभ हानि, समय काम, पानी टंकी और जो है अनुपात, समानुपात, इन सारे विषयों को हमें एक एक करके देखना है। बहुत जो है बारीक अंतर होता है सभी प्रश्नों में जो एक दूसरे से जोड़कर पूछते हैं। जैसे गणित में प्रश्न आता है साधारण ब्याज का, चक्रवृद्धि ब्याज का, इसमें ये दोनों टॉपिक को जोड़कर जो है प्रश्न पूछते हैं कि जैसे दो वर्षों का साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर इतना है तो मूलधन क्या होगा, दर पूछते हैं। इस तरीके से जो है एक टॉपिक को दूसरे से जोड़कर प्रश्न पूछते हैं। तो जब हम एक एक विषय को जो है मौजूदा समय में जो प्रश्न का प्रारूप है जिस तरीके से पूछा जा रहा है, एक एक विषय को हम देखेंगे, बारीकी से उसका अध्ययन करेंगे, तब जाके हम अपना चयन इस परीक्षा में सुनिश्चित कर पाएंगे। साथियों, इसी तरीके से रीजनिंग है। रीजनिंग में भी जो प्रश्न आते हैं वो कहीं ना कहीं बैंक की रीजनिंग से जोड़ कर आते हैं। साथियों, ये जो बैंक की रीजनिंग है, जैसा कि हम जानते हैं कि जितने भी तरीके के वनडे एग्जाम है उसमें बैंक की जो रीजनिंग है वो सबसे कठिन है। बैंक की रीजनिंग बहुत कठिन इसलिए आती है क्योंकि इसमें जो सवाल हैं वो समूह में आते हैं। जैसे सीटिंग अरेंजमेंट है, इसमें मशीन इनपुट आता है, इसमें सिलोलिज्म आता है, एसर्शंस रीजन आते हैं, कथन निष्कर्ष आता है, ये समूह में प्रश्न आते हैं। यदि आप इन समूह के जो प्रश्न हैं उनमें जो तथ्य दिए गए हैं, कथन दिए गए हैं, जैसे सीटिंग अरेंजमेंट है, यदि आप सारे जितने व्यक्ति केंद्र के अराउंड बैठे हैं, केंद्र चाहे वो केंद्र की तरफ मुंह करके बैठे हैं अथवा केंद्र के बाहर, यदि सारे व्यक्तियों को आप नियत स्थान पर बैठा देते हैं तब आपके सारे प्रश्न सही हो जाएंगे। लेकिन इसके विपरीत यदि आप सारे व्यक्तियों को जो निर्धारित स्थान उनका है उसके उससे हटकर कहीं बैठाते हैं तो आपके प्रश्न गलत भी हो सकते हैं। अर्थात जो रीजनिंग के प्रश्न हैं वो अत्यंत जो है जो है कठिन है। इनको अगर हम ध्यान देंगे तो हमारे लिए सरल हो सकते हैं, लेकिन यदि हम सूक्ष्म भी गल, अगर गलती कर दिए तो मुझे लगता है कि इस ये हमारे लिए कठिन हो सकता है, हमारे प्रश्न जो है वो गलत हो सकते हैं। अर्थात इसको हमें बिंदुवार, खंडवार गहन गहन अध्ययन करना है। हमें देखना है कि कौन से टॉपिक हमारे कमजोर हैं, कौन से टॉपिक हमारे मजबूत हैं। जो टॉपिक हमारे मजबूत हैं वो हमें स्कोर दिलाएंगे, जो टॉपिक हमारे कमजोर हैं वो हम अपने टीचर की मदद से, अपनी कोचिंग क्लास की मदद से उसको मजबूत करेंगे और उसको फिर सही करके, उसको मजबूती प्रदान करके हम वहां से भी अंक अर्जित करेंगे। अर्थात महत्वपूर्ण ये है कि जो हमारे मजबूत टॉपिक हैं उसको हम हल करें, जो हमारे कमजोर टॉपिक हैं उसको हम मजबूती प्रदान करें। फिर हम उस सेक्शन में, चाहे वो रीजनिंग हो या मैथ हो अथवा जीएस हो, उसमें हम यथोचित अंक अर्जित करके निर्धारित जो कट ऑफ है उसको पार करेंगे। उसको पार करने के बाद हम एक अच्छा स्कोर करेंगे। जैसे हिंदी है 40 में हम उसमें 35, 36, 38 स्कोर करेंगे। मैथ है उसमें 40 में 35, 36, 30, 32 इस टाइप इस तरीके से स्कोर करेंगे। हिंदी है, जीएस, सारे विषय में जब हम इस प्रकार से स्कोर करेंगे, सिर्फ उसके बाद तब हम जाके अंतिम रूप से जो चयन होगा उसमें हम अपना नाम पा सकेंगे। साथियों, जो विषय है वो हिंदी अथवा जीएस अथवा रीजनिंग अथवा मैथ, उसमें हमें अपने हर मजबूत टॉपिक के अलावा हर कमजोर टॉपिक जो है उसको ध्यान देना है, अपने टीचर की मदद लेनी है, अपनी कोचिंग क्लास की मदद लेनी है। कहीं भी घबराना नहीं है साथियों, कहीं भी जो है आपको ये ना लगे कि आप इसमें कमज़ोर हैं। यदि आपको लगता है कि ये विषय हमारा कमज़ोर है तो हम उसे अपने टीचर की मदद से उसको सॉल्व करें, अपने जो डाउट्स हैं उसको क्लियर करें और जो है हमारा जो भी कठिन टॉपिक है वो बहुत ही जल्दी आसान टॉपिक में बदल जाए। आसान टॉपिक में बदलते ही साथियों हमारा जो प्रश्न है, जो हमको कहीं ना कहीं लग रहा होगा कि ये प्रश्न हमारा परीक्षा में छूट सकता है, वो नहीं छूटेगा। या ऐसे टॉपिक जो आपको लगता है कि ये सवाल मैं हल तो कर सकता हूँ लेकिन ये समय ज़्यादा लेता है, तो उसके लिए भी हम ये हमें एक अलग स्ट्रेटजी अपनानी है। उसके लिए हमें नित्य प्रति जो है अभ्यास करनी है, अपने टीचर की मदद लेनी है कि इस तरीके के टॉपिक को जो हम कहीं ना कहीं एक मिनट में सॉल्व कर रहे थे उसको हम तीस सेकंड में कैसे सॉल्व करें, हम टाइम मैनेजमेंट कैसे करें। टाइम मैनेजमेंट जिस तरीके से जितना बेहतर आप करेंगे उतना बेहतर तरीके से आप जो है अपना जो अंक है अंतिम परीक्षा लिखित परीक्षा में उसको बढ़ा पाएंगे। टाइम मैनेजमेंट भी हमारे लिए साथियों एक महत्वपूर्ण विषय है। टाइम मैनेजमेंट तभी हो सकता है जब हम नित्य प्रति अपने सभी टॉपिक्स को बिंदुवार अभ्यास करें और देखें कि परीक्षा में जो प्रश्न आ रहे हैं वो किस तरीके से आ रहे हैं, क्या पूछ रहा है, उसमें कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो बहुत ही आसानी से हल हो जाते हैं, कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो हल तो हो जाते हैं लेकिन समय लेते हैं। अर्थात जो महत्वपूर्ण है टाइम मैनेजमेंट का उसको इस प्रकार से निर्धारित करना है कि समय और हमारा जो मार्क है वो एक दूसरे से रिलेट हों, ताकि हम जितना समय बचाएंगे हमारा मार्क उतना ही जो है इंक्रीज होगा। एक स्ट्रेटजी के तहत साथियों हमें ये परीक्षा देनी है। मैथ, रीजनिंग, जीएस, हिंदी जो हमारे चार टॉपिक हैं उसको उसके लिए हमें एक स्ट्रेटजी बनानी है। हमें जो हमारी लिखित परीक्षा है उसको दो खंडों में बांटना है। दो खंडों में कहने का हमारा जो आशय है वो ये है कि कौन से जो हमारे जो खंड हैं जो आसानी से कम समय लेकर सॉल्व हो जाते हैं, कौन से हमारे खंड ऐसे हैं जो थोड़ा टाइम टेकिंग है। मैं जब लिखित परीक्षा में अपीयर हुआ था तो हमने भी एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाई थी, क्योंकि जो है हमारा भी काम था टाइम मैनेजमेंट करना। टाइम मैनेजमेंट हम जितना करते उतना हम अपने मार्क को इंक्रीज करते। टाइम मैनेजमेंट के लिए हमारी जो स्ट्रेटजी थी वो ये थी कि हमने अपने जो 160 प्रश्न हमारे प्रश्न पत्र के थे और दो घंटे जो हमें समय मिला था उसमें हमने ये तय किया था कि हिंदी और रीजनिंग को हमें प्रथम आधे घंटे में सॉल्व करना है और मैथ और रीजनिंग जो थोड़ा टाइम टेकिंग है उसको शेष समय में सॉल्व करना है। तो साथियों मैंने 25 मिनट की जो हमारी परीक्षा का प्रारंभिक 25 मिनट था उसको मैंने मैथ और आ, हिंदी और जीएस के लिए दिया और 25 मिनट में मैंने अपने जो सभी 80 प्रश्न थे उसको सॉल्व किए। उसके पश्चात जो मेरे शेष समय थे उसको मैंने मैथ और रीजनिंग को दिया, क्योंकि 40-40 प्रश्न तो निश्चित तौर पर इसमें भी आते थे, लेकिन मैथ और जीएस की तरह इसमें तो था नहीं कि इसको आप देखें और सीधे टिक कर दिए। इसमें आप प्रश्न को देखेंगे, कलम उठाएंगे, रफ वर्क करेंगे, उसके बाद आप निश्चित विकल्प का चयन करेंगे, तब आप जो है सही उत्तर दे सकेंगे। इसलिए जो हमारी स्ट्रेटजी थी उसके तहत मैथ और रीजनिंग इसको हमने एक खंड में बांटा, हिंदी और जीएस को एक खंड में बांटा। उसके उद्देश्य, उसका जो उद्देश्य था वो यही था टाइम मैनेजमेंट। हिंदी और जीएस को मैंने देखा, निश्चित विकल्प का चयन किया, टिक किया और आगे बढ़ गया। यदि कोई विषय ऐसे हैं, कोई प्रश्न ऐसा है जो मुझे लगा कि ये हमको कंफ्यूज कर रहा है, तो मैंने उसको देखा और स्किप कर दिया नेक्स्ट प्रश्न पर। इससे हमारा जो टाइम बचा उसको मैंने नेक्स्ट प्रश्न में लगाया। अर्थात जो टाइम मैनेजमेंट की बात है, हिंदी और जीएस इसको एक खंड में हमें बांटना है, मैथ और रीजनिंग इसको एक खंड में बांटना है। साथियों, कहीं भी हमारा ऐसा जो उद्देश्य ना हो कि हम कौन से टॉपिक को पहले टच करें। आप किसी भी टॉपिक को पहले टच कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक को बाद में टच कर सकते हैं। जो महत्वपूर्ण है वो है टाइम मैनेजमेंट, उसको हम किस प्रकार से एडजस्ट करते हैं ये आपको तय करना है। और ये तय कैसे होता है, ये अभ्यास से तय होगा। अभ्यास में हमें जब भी हम पेपर सॉल्व करेंगे, अपने लिखित परीक्षा का जो प्रारूप है उसको अपने टीचर, अपनी कोचिंग की मदद से, उसमें जैसा कि अगर आप मेरी स्ट्रेटजी की बात करें तो हिंदी और जीएस इसको मैंने एक खंड में बांटा, मैथ और रीजनिंग इसको मैंने एक खंड में बांटा, क्योंकि यहाँ हिंदी और रीजनिंग आसान विषय थे, मैं देखा और टिक किया, आगे बढ़ गया। और मैथ और रीजनिंग ये जो आसान विषय तो थे लेकिन टाइम टेकिंग थे, तो इसको मैंने एक खंड में बांटा। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं हम टाइम मैनेजमेंट करेंगे और टाइम मैनेजमेंट जिस हिसाब से करेंगे उसी हिसाब से हम अपना मार्क जो है वो इंक्रीज करेंगे। अर्थात टाइम मैनेजमेंट भी लिखित परीक्षा में एक महत्वपूर्ण विषय है जिसको जो है हम सभी को ध्यान देना है। एक प्रश्न जिस तरीके से एक मिनट में सॉल्व करना है वो हमें तीस सेकंड में कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं, इस पर भी फोकस करना है। और हमारा जो विषय है, जितने भी विषय हैं, जितने भी टॉपिक हैं, जितने भी खंड हैं, उसको बिंदुवार खंडवार एक एक टॉपिक को हमें अध्ययन करना है, बारीकी से अध्ययन करना है, क्योंकि एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है जिसे हमें छोड़ना है, क्योंकि हमारा प्रश्न जो है वो अगर एक प्रश्न छूटेगा तो हमसे एक अंक जो है वो मेरा कम होगा। अर्थात हमें एक अंक अगर कम होगा तो फिर हमको लगेगा कि जो है हम कहीं ना कहीं परीक्षा में पिछड़ रहे हैं। अर्थात हमें एक एक विषय, एक एक प्रश्न को बहुत बारीकी से अध्ययन करना है और पूरा डेडिकेशन दिखाना है। साथियों, वर्दी जो है एक जुनून है। साथियों, वर्दी सारे नौजवान साथियों का सपना है। जब आपके कंधे पर सितारे लगे, आपके सर पर पी कैप हो, आपके बाजुओं में मोनोग्राम लगा हो, आप कहीं ना कहीं समाज में लोक शांति के लिए कार्य कर सकें, लोक न्याय के लिए कार्य से कार्य कर सकें। हमारे हमारे समाज में बहुत से ऐसे लोग हैं जो जिन जिन तक कानून की जो पहुंच है वो दूर है, जो कहीं ना कहीं अपने यथोचित न्याय से दूर हैं, उनके लिए आप न्याय सुनिश्चित कर सकें। लोक न्याय जो है ये महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसको आप कहीं ना कहीं जो है अगर आप इस परीक्षा को उत्तीर्ण करते हैं तो लोगों को लोक न्याय शांति व्यवस्था के बारे में जो है रूबरू कराएंगे, जो है उनकी जो आंसू हैं उसको आप नज़दीक से पहुंच पाएंगे। आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं समाज में एक जो न्याय व्यवस्था है उसमें कहीं ना कहीं आप भी अपना योगदान दे रहे हैं। साथियों, ये जो दरोगा पद है ये बहुत ही जो है महत्वपूर्ण है और इसकी जो भर्ती है वो जैसा कि आप सभी जानते हैं तीन खंड में है, लिखित परीक्षा, शारीरिक दक्षता और ये चिकित्सकीय परीक्षा। इसमें जो पहला चरण है उसको जब हम पास करेंगे तभी हम अगले चरण के लिए योग्य हो पाएंगे। साथियों, लिखित परीक्षा में हमें एक एक विषय को उतने ही ध्यान से पढ़ना है जितने ही ध्यान से हम ये सोचते हैं कि हमारा किस तरीके से चयन हो जाए, क्योंकि हमारा जो चयन है वो इस बात पर निर्भर करेगा कि हम अपनी लिखित परीक्षा में किस तरीके से किस तैयारी के साथ उतरते हैं और किस तरह की तैयारी के साथ हम जब उतरते हैं तो किस तरीके से अपनी परीक्षा को अंजाम देते हैं। जितने बेहतर तरीके से साथियों हम अंजाम देंगे उतने बेहतर तरीके से हम अपनी सफलता के मार्ग में आगे बढ़ पाएंगे। साथियों, ये जो पद है अत्यंत चुनौतीपूर्ण पद है। इसमें रोजगार की अस्थायी प्रकृति है, सीधे जनता से जुड़ा हुआ है। और मैंने जैसा कि पूर्व में भी जो है जब इस कक्षा की शुरुआत हुई थी तो मैंने इस संबंध में चर्चा भी की थी कि जो लोक शांति है, लोक व्यवस्था है, कानून व्यवस्था है, उसके लिए सब इंस्पेक्टर जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण पद है। और इसके लिए आप सब जो तैयारी कर रहे हैं इसके लिए एक एक विषय को हमें इस हिसाब से पढ़ना है ताकि जो हम अपनी सफलता है उसको सुनिश्चित करें। अपने हर कठिन टॉपिक को नज़दीक से देखें, अपने टीचर की मदद लें, कोचिंग की मदद लें। साथियों, कहीं भी घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपके टीचर आपके साथ हैं, आपकी सफलता में आपके टीचर भी अपना योगदान करें और आप अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। इसी मंगल कामनाओं के साथ मैं utkarsh मिश्रा आप सभी के साथ अपने मूल विषय संविधान एवं मूल विधि पर मैं अब आपकी अगली कक्षाओं में आपसे रूबरू होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।